इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं व्रती श्राविका श्रीमती रत्नमाला जैन एवं सुपुत्र श्रीमान आदर्श जैन की पुण्य स्मृति में श्रीमती रेखा जैन, निशांत जैन, रोहित जैन, सुरभि जैन, तुषार जैन, शिल्पी जैन, अर्णव जैन, आरव जैन।
तब तक घर के पुरुष लोग रसोई घर में पैर भी नहीं रखते थे। रसोई घर में अधिकार किसका है? महिला का अधिकार है, गृहिणी का अधिकार है। हम लोग भी जब बड़े-बड़े पंचकल्याण, जब बड़े-बड़े विधान होते हैं तो आपने मंदिर बनवाया है, आपने पंचकल्याण कराया है, आपने मूर्तियों की स्थापना विराजमान की है, भग-, पूजा के लिए, अभिषेक के लिए, दर्शन के लिए, प्रेरणा ग्रहण करने के लिए, अणुव्रतों महाव्रतों को धारण करके प्रेरणा देने के लिए मूर्ति की आपने स्थापना करी है। लेकिन जब मूर्ति को उठाया जाता है, जब मूर्ति को उठा करके पांडुक शिला पर जब विराजमान किया जाता है, जहां अभिषेक होना है, उस अभिषेक के सिंहासन पर जब भगवान को विराजमान किया जाता है तो क्या बोलते हैं? भगवान हम आपसे आज्ञा चाहते हैं, हम आपको यहाँ से उठा रहे हैं और विनय पूर्वक हम आपको यहाँ से ले जाएंगे, वहाँ आपका अभिषेक होगा। फिर जो भी दो दिन का, चार दिन का, छह दिन का, अठाइयों का, आठ दिन का, दस दिन का जो भी पूजन विधान होगा, उन दस दिनों तक या आधे घंटे तक, एक घंटे तक हम वहां पर आपको रखेंगे और फिर विनय पूर्वक हम आपको यहाँ पर ला करके रख-, वापस विराजमान कर देंगे। अब वो, वो मूर्ति है, वो तो कहने को तो कि मूर्ति, उससे क्या परमिशन लेनी है, आपने तो बिठाया, मूर्ति बोल थोड़ा ही रही है, मूर्ति ऑब्जेक्शन थोड़ी करेगी। बात मूर्ति के ऑब्जेक्शन करने की नहीं है, बात आपके मन की भावनाओं की है। आप बिन पूछे तो भगवान से पूछने से बड़े ट्रस्टियों से पूछना पड़ता है। मंदिर जो व्यवस्थापक लोग होते हैं, मंदिर जी को जो बागडोर संभाले हुए लोग होते हैं, उनकी परमिशन आवश्यकता होती है, उनके कान में बात डाल देना जरूरी होता है। हमारा भी चौमासा चल रहा है, शुद्धि के अलावा, आहार के अलावा कहीं पर अगर जाना होता है तो कोई दो तीन चार बार ऐसे मौके आए इसी चौमासे के अंदर कि वो बुजुर्ग दादी है और चल नहीं पा रही है और लग रहा है कि आखिरी समय है, तो आप उद्बोधन दे दीजिए। तो जब हम यहाँ से गए तो बकायदा मंदिर के माली जी को खबर कर दी कि अमुक दादी है, अमुक आधा एक किलोमीटर पर उनका निवास स्थान है, घर है उनका, वहां पर हम जा रहे हैं और कोई अगर व्यक्ति आए तो उसको बोल देना कि महाराज जी कहाँ पर गए हैं।
हालांकि मुनिराज सिंह वृत्ति के धारक होते हैं, मुनिराज को कहीं किसी से परमिशन लेने की कहीं कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन समाज के अपने नियम होते हैं, अपनी परंपराएं होती है। छोटे को या बड़े को मालूम होना चाहिए कि आप कहां पर क्या करने जा रहे हैं। कहीं कोई सूचना, कोई घोषणा आपके माध्यम से आपके द्वारा होनी चाहिए। जिसका बड़ा गहरा है ये स्टेज, जिसे हम कहें, जिसे हम चोरी कहें, चुपचाप चुपचाप कुछ भी करने लगे, एक दिन मालूम पड़ेगा और उजागर तो बात होने ही वाली। भले धर्म क्रिया करी है, भले धर्म क्रिया कर रही है, मम्मी मैं पूजा करने जा रहा हूं, मम्मी मैं स्वाध्याय करने जा रही हूं, तो फिर अगर माँ धर्मात्मा होगी, दो बातें और बता देगी, बेटी धर्म स्वाध्याय ऐसे ऐसे किया जाता है, ये महत्व होता है काय का, चोरी का उल्टा अस्तेय का। तो आज के ये पवित्र क्षण अभी हमने समझा कि हिंसा क्या होती है और हिंसा क्या होती है और, और असत्य वचन क्या होता है और चोरी क्या होती है। बिना स्वामी की आज्ञा के जो आपसे बड़े हैं, अब कोई सा भी काम करने जा रहे हैं, कोई ना कोई तो आपका बाप होगा, कोई ना कोई तो आपसे बड़ा होगा, और कोई नहीं है तो आप किसी को अपने से बड़ा मानिए, ऊंचा आसन आदर उसे दीजिए, उसकी आज्ञा में चलिए। एक दिन ने बोला था ना, महिला बोलती महाराज बेटे सुनते नहीं है, बच्चे सुनते नहीं है। मैंने कहा आप भी तो सास की नहीं सुनती हो, आप सास ससुर की नहीं सुनोगी, नहीं कहना मानोगी तो ये आपकी औलाद है, आपका नहीं मानने वाली है। हो सकता है सास ससुर बेचारे बूढ़े हो, हो सकता है माँ बाप बेचारे बूढ़े हो, कुछ कर ना पाते हो, पैसा ना कमा रहे हो, समाज में प्रसिद्ध न हो, मान न हो, सम-, सम्मान न हो, उसके बावजूद भी उन्हें वो सम्मान दिया जाना चाहिए। वो उस उम्र पर वो जाकर के पहुंचे, उन अनुभवों को वो उन्होंने प्राप्त किया। मैं तो ऐसे भी घर परिवार देखे हैं कि वो दादाजी हैं या पिताजी माताजी थोड़े पगले हैं, अब पगले कहें, थोड़ा दिमाग, थोड़े मंद बुद्धि है, उसके बावजूद भी ऐसे भी ऐसे श्रवण कुमार मैंने अपने जीवन के अंदर देखे कि कोई अच्छा काम करते हैं, किसी विशेष काम से जाते हैं तो बोलते हैं पापा आशीर्वाद दो, माता आशीर्वाद दो, माता माता वो माता आशीर्वाद दो। और वो तो बेचारी मंद बुद्धि है जो जीवन में एक, एक शब्द न पढ़ पाई, जैसे खाने तक का, अ, जैसे नहाने तक का, जैसे एक नंबर दो नंबर जाने का जैसे विवेक नहीं, कहीं भी कपड़ों में लेटरिन कर लेती, बाथरूम कर लेती है, जो अपने हाथ से खा नहीं पाती, नहा नहीं पाती, कपड़े नहीं चेंज कर पाती है, ऐसी माँ के लिए उसका बेटा बोलता है कि आशीर्वाद दो।
वो समझती नहीं है कि आशीर्वाद क्या चीज होती है, वो समझती नहीं है कि बेटा कहाँ जा रहा है और क्यों जा रहा है, वो ये भी नहीं समझती कि मेरा बेटा है। हाँ, इतना समझती कि यहाँ मुझे थोड़ा इज्जत देता है, प्यार देता है, सम्मान देता है, मेरी व्यवस्थाएं करता है, तो उसके देख के थोड़ी सी मुस्कुरा देती है, थोड़ी सी खुश हो जाती है। ऐसी माँ जो पढ़ी लिखी नहीं है, जो मंद बुद्धि है, जो बिल्कुल पागल जैसी है, बेटा उसका भी आशीर्वाद लेता है। और बेटा मुझे बोलता, महाराज जी जो है सब इन्हीं का आशीर्वाद है, जो भी है वो सब इन्हीं का आशीर्वाद है। बताइए आप, हम जो भी बड़ा काम करते हैं इनसे पूछ करके करते हैं, जो भी बड़ा काम करते हैं इनसे पूछ करके, इनकी आज्ञा पा करके हम बड़ा काम करते हैं। तो बताइए वो इतनी ऊर्जा, इतनी एनर्जी उस आशीर्वाद के अंदर हुआ करती है। आज भी ऐसे लोग हैं। अच्छा, गुरुदेव सुनील सागर जी महाराज वो इतनी ऊंचाई पर पहुंच गए तो यूं ही नहीं पहुंचे इतनी ऊंचाई पर। गुरु का आशीर्वाद, अपना खुद का ज्ञान, ध्यान, तप, त्याग, लेकिन साथ ही साथ उनके आसपास ऐसे दो, चार, पाँच, दस, बीस, पच्चीस श्रावकों की टोली है जो इतने समर्पित है जिसकी हद नहीं, जिसका हिसाब नहीं। एक अजित कुमार जी हैं, गुरुदेव के अनन्य शिष्य अनन्य भक्त हैं, बरसों से संघ की सेवा में लगे हुए हैं। तो उनके छोटे भाई को किसी ने कहा कि आओ चलो अपन ऐसा सा कर लेते हैं, बिजनेस में तुम्हारे बच्चे बड़े हो रहे हैं, उनके बच्चे बड़े हो रहे हो, तुम तीन चार पांच भाई हो, बिजनेस फैलाना है, यही छोटे मोटे बिजनेस के दम पर हम, अ, अपने परिवार को आगे नहीं ले जा पाएंगे। तो किसी ने कहा, किसी रिश्तेदार ने कहा कि आओ अपन ऐसा कर लेते। बोले नहीं, बड़े भाई बैठे हैं, पिताजी नहीं है तो क्या हुआ, बड़े भाई बैठे हैं, पहले सलाह मशवरा करूंगा, पहले चर्चा वार्ता करूंगा, उनकी आज्ञा लूंगा, उनकी परमिशन लूंगा, फिर ही मैं आगे बढ़ने वाला हूं। आज्ञा, क्या शब्द यूज किया है? आज्ञा, आज्ञा। कोई और किसी घर के अंदर कहीं कोई बड़ा भाई नहीं है, कोई माता पिता नहीं है, कोई दादा नाना, कोई चाचा जी, म-, मौसा जी, फूफा जी, बुआ जी, कुछ भी कोई अगर बड़ा नहीं है, तो ऐसा इंसान किसी पड़ोस की दादी को, किसी पड़ोस के व्यक्ति को बड़ा मान लेता है। जो समझदार होते हैं, जो विवेकशील होते हैं, जिनके दिल के अंदर संस्कारों की छाप लगी होती है, ऐसे लोग किसी अपने आसपास के समाज के किसी दूर के रिश्तेदार को अपना मान लेते हैं। कुछ बड़ा काम करने वाले होते हैं, उनसे सलाह मशवरा करते हैं। कहीं न कहीं कोई आपके लिए कोई ऐसा मेंटर होना चाहिए, कोई मार्गदर्शक होना चाहिए जिसकी सलाह लेके आप काम करें, जिसके सफेद बालों का, जिसके अनुभवों का आप लाभ लें। इसका नाम क्या होता है? अचौर्य। अचौर्य मतलब चोरी नहीं करने का मतलब मात्र ये नहीं होता कि तुमने वस्तु उठाई और ना उठाई, इतना सिर्फ इतना मतलब नहीं है चोरी का। यहाँ पे क्या शब्द लिखा है? आज्ञा। आप आज्ञा ग्रहण कीजिए।
आप आज्ञा ग्रहण कीजिए, मुझे आज्ञा दीजिए, मुझे आशीर्वाद दीजिए। अब वो बाप बोलता, बेटा मुझे समझ नहीं है कि तुम क्या बिजनेस करोगे और कहाँ पर जाओगे और वो लोग कैसे हैं, उस बिजनेस में कितना फायदा होगा कि नहीं होगा, उस पढ़ाई में या उस व्यक्ति से, कुछ नहीं मालूम मुझे। बेटा बोलता है, पापा आप तो सिर्फ हाथ रख दो, आप तो सिर्फ आशीर्वाद दे दो, बाकी सब मैं देख लूंगा। एक ताकत होती, एक सपोर्ट, एक मॉरल सपोर्ट हमारे पास में हुआ करता है। तो उसको बोलते हैं अस्तेय, मतलब चोरी नहीं करना। अगला है काम वासना। आप समझते हैं, डिटेल की मुझे आवश्यकता नहीं है। लोभ के आवेश से, लोभ के आवेश से बाह्य पदार्थों का ग्रहण करना मूर्छा है या परिग्रह है। लोभ, लोभ पैदा हुआ है, कुछ आपने ग्रहण किया है, आसक्ति पैदा हुई है, मूर्छा पैदा हुई, उसका नाम परिग्रह हुआ करता है। तत्वार्थ सूत्र में वो स्वामी आचार्य लिखते हैं, मूर्छा परिग्रह। ये वस्तु अच्छी है, इससे मेरा भला हो जाएगा, इसको रख लो। ये व्यक्ति अच्छा है, इससे मेरा कुछ भला हो जाएगा। अब ये मेरी पकड़ से छूटना नहीं चाहिए। वो व्यक्ति, उसने आपसे बात करना बंद कर दिया, उसने आपसे मिलना बंद कर दिया, वो आपको भूल गया, उसने आपको दिमाग से निकाल दिया, तो ले फिर डिप्रेशन में चले जाते हैं, फिर सुसाइड कर लेते हैं। चीजों से, लोगों से मेरा भला होगा, मेरा कल्याण होगा, इस भावना का नाम ही परिग्रह है। वो चीजों से, लोगों से, स्थानों से, जगहों से मेरा कुछ भी भला नहीं होगा, इस भावना का नाम ही अपरिग्रह की भावना है। ठीक है, आप गृहस्थी में हैं, संसार में हैं, तो कुछ चीजों को तो आपको अपने पास में रखना पड़ेगा, कुछ लोगों को तो आपको अपना बनाना पड़ेगा, रिश्ते नाते उनसे जोड़ने पड़ेंगे। लेकिन वो रिश्ते नाते इतना जोड़ो, इतने ना जुड़ जाएं, वो रिश्ते नाते पति के, पत्नी के, सास के, बहू के, बेटे के, पोते के, वो नाते इतने ना जुड़ जाएं कि कलेश करना शुरू कर दो, वो ऐसा क्यों कर रहा है और वो वैसा क्यों कर रहा है और उसका ऐसा नहीं करना चाहिए उसका। अरे भाई, वो तुम्हारा परिग्रह नहीं है, तुम चैतन्य जीवात्मा हो, उससे तुम्हारा कोई कोई रास्ता ही नहीं है। तो किस्मत थी, कुछ जो संयोग थे, कुछ पुद्गल के परमाणु थे, कुछ उसका निमित्त उपादान था, कुछ आपका निमित्त उपादान था कि इस जीवन यात्रा में आप उसके साथ में शामिल हो गए, कुछ दस बीस सालों के लिए या कुछ पचास सौ सालों के लिए। इन पचास सौ सालों से पहले भी आपका अस्तित्व था, आने वाले पचास सौ सालों के बाद में भी आपका अस्तित्व इस व्यक्ति की, इस वस्तु के बिना रहने वाला है। तो जब तक इस वस्तु व्यक्ति के साथ में हो तब तक समता भाव से रह पाओ तो समता भाव से रह लो, और नहीं तो फिर किलस करके, कुड़ करके, घुट करके, चिड़ चिड़ करके आप तो नरक का ही रास्ता खोल रहे हो, आत्मा को पतन के गड्ढे में गिराने का पुरुषार्थ कर रहे हो। ये सम्यक पुरुषार्थ पैदा हो, सम्यक पुरुषार्थ पैदा हो तो इन पांच चीजों से, जिसे हम हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील और क्या कहते हैं परिग्रह, इन पांच चीजों से विपरमण, क्या शब्द यूज किया है? विपरमण, विरत होना, रत नहीं होना, रत नहीं होना, क्या होना? विरत होना। कितना प्यारा वर्ड है विरत होना, विरत, विरत, विरत। इसी विरत से बना है व्रत, उसी व्रत से बना व्रत, इसे व्रत, इसे विरत, उसे व्रत। ये तीन शब्द इतनी ज्यादा बार यहां पर, मैं तो कई बार बोला हूं मैं आपको, जो शब्द आपका उच्चारण नहीं बन पा रहा है, जिस शब्द के उच्चारण करने में आपको दिक्कत हो रही है, आपकी जबान लड़खड़ा रही है, या जिस शब्द का मतलब आप नहीं समझ पा रहे हैं। जब हम छोटे बच्चे थे तो सबके साथ में घटना घटती थी, जो शब्द हम लिख नहीं पाते थे, टीचर बोलता था दस बार लिखो, बीस बार लिखो, पचास बार लिखो, सौ बार लिखो। जिस शब्द को हम बोल नहीं पाते थे उसके बारे में हमारे शिक्षक शिक्षिकाएं हमको, हमारे अध्यापक हमको कहते थे, तुम नहीं बोल पा रहे हो ना, तुम इसको बोलने में अटक रहे हो, शुद्ध उच्चारण नहीं बन रहा है, चलो दस बार बोलो, बीस बार बोलो, और फिर भी नहीं बोल पाए, फिर पचास बार बोलो और सौ बार बोलो। आप तो बार बार बोलो, बार बार बोलो, बार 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 बोल बोल के, बोल बोल के, ऐसा भी होता था कि पचास बार बोलने के बाद में या सौ बार दोहराने के बाद में वो शब्द ऑटोमेटिक सही उच्चारण के साथ में हम बोल पाते थे। तो ऐसे ही कहीं किसी व्रत नियम को धारण करने से आप पीछे, अ, लौट रहे हैं, आप घबरा रहे हैं, डर रहे हैं, मन के कहीं किसी कोने में कोई भय सा समाया हुआ है। इतना महान व्रत, भले छोटा सा व्रत लिया आपने, पर मन में एक, एक वो शैतान बैठा हुआ जो कहेगा, अरे व्रत भंगी महाभंगी, तुम नियम ले लोगे, तुम ढंग से पालन न कर पाए तो कहां तुम नरक में जाओगे, इससे अच्छा नियम लो ही मत। इस सोच को बदलने के लिए आचार्य भगवान यहां पर लिख रहे हैं। वो शब्दों को बार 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 दोहराया जाता है, जो शब्द मुंह से गलत निकलता है, जब शब्दों को बार बार दोहराते हैं फिर वो शब्द ऑटोमेटिक सुधर जाता है, संवर जाता है। हमारी जीभ हमारी जीभ इस तरह से मुड़ना शुरू हो जाती है। डॉक्टर जो बोलते हैं, मेडिकल साइंस से बोलता है कि शब्द का उच्चारण नहीं कर पा रहे हैं, तो क्यों नहीं कर पा रहे हैं? आपकी जीभ के अंदर लचीलापन नहीं है, आपके जीभ के विभिन्न भाग हैं, तो आगे से, पीछे से, ऊपर से, नीचे से, दाएं से, बाएं, बाएं से, अलग अलग जगह से जीभ की ढेर सारी मांसपेशियां जब सिकुड़ती हैं या जब फैलती हैं तो फिर हम शब्दों का उच्चारण कर पाते हैं। जब बार बार उन शब्दों का उच्चारण करते हैं तो ऑटोमेटिक जीभ की मांसपेशी को ट्रेनिंग दे रहे होते हैं। आप कुछ शब्द का उच्चारण नहीं कर रहे हैं, अपनी मांसपेशी को ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो गृहस्थी के लौकिक जीवन के शब्दों को जब उच्चारण करते हैं तो न्यूरॉन्स, दिमाग के तंतुओं को आप ट्रेनिंग दे रहे हैं। इस ढंग से सोचा जाता है, इस ढंग से बोला जाता है। ऐसे ही जब अध्यात्म के पवित्र मंत्रों का, शब्दों का हम उच्चारण करते हैं, मन में चिंतन करते हैं, अगर संस्कृत नहीं आती है तो मात्र इन ग्रंथों को हम छू लेते हैं, मात्र स्पर्श कर लेते हैं। ऐसा करके हम अपनी आत्मा को ट्रेनिंग दे रहे हैं। हमारी आत्मा, हमारी विचारणा, हमारी थिंकिंग, हमारी सोच की धारा इस तरफ बढ़ना चाहिए, इस तरफ मुड़ना चाहिए, इस तरफ आगे बढ़ना चाहिए। क्या मालूम क्या भरोसा शरीर का, जिस शरीर को पोषण करने के लिए, जिस शरीर को सजाने के लिए, संवारने के लिए कितने सारे पाप किए इस इंसान ने, वो शरीर क्या मालूम कब धोखा दे जाएगा, कुछ नहीं कहा जा सकता है। कोरोना काल में देखा, और इतने बड़े बड़े आतंकवादी को मारने वाला, इतने बड़े बड़े आतंकवादियों को मारने वाला कौन? अमेरिका का राष्ट्रपति, वो खुद कोरोना की चपेट के अंदर आ गया। हिंदुस्तान का इतना पावरफुल गृह मंत्री, उसे कोरोना आया, वो खुद पैक हो गया, वो खुद बंद हो गया। बड़े बड़े देशों के बड़े बड़े राष्ट्राध्यक्ष, बड़े बड़े राष्ट्रपति, बड़े बड़े प्रधानमंत्री, ढेर सारे देशों के इस चपेट के अंदर आ गए। इस शरीर का कोई भरोसा नहीं है। छोटा सा कीड़ा, छोटा सा बैक्टीरिया, छोटा सा वायरस इस शरीर का सत्यानाश कर सकता है। भला करेगा तो मात्र धर्म, ये संस्कार, सदाचार और ये पांच अणुव्रत साथ देंगे जीव का।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं व्रती श्राविका श्रीमती रत्नमाला जैन एवं सुपुत्र श्रीमान आदर्श जैन की पुण्य स्मृति में श्रीमती रेखा जैन, निशांत जैन, रोहित जैन, सुरभि जैन, तुषार जैन, शिल्पी जैन, अर्णव जैन, आरव जैन।